क्या आप जानते हैं द्रौपदी के नामों का रहस्य क्या था? द्रौपदी के पांच नाम द्रौपदी को द्रौपदी इसलिए कहा गया था क्योंकि वो राजा दृपद की पुत्री थी उन्हें पांचाली तो इसलिए कहा गया क्योंकि राजा दृपद पांचाल देश के राजा थे उनका एक नाम कृष्णा भी था क्योंकि वो भगवान कृष्ण की सकी थी एक नाम था याग्यनी जो की इसलिए रखा गया क्योंकि वो यग्य करने के बाद पैदा होई थी और अंत में उनका एक नाम था सिरंधरी सिरंधरी का अर्थ होता है पती के अलावा अन्य पुरुशों के साथ रमण करने वाली लेकिन ये सच नहीं है अग्यातवास के दोरान द्रौपदी ने राजा विराट के यहां उत्गी पतनी सुदेशना के सौंधरे की देखरे करने वाली के रूप में कारे किया इसलिए उनका नाम सिरंधरी था सिरंधरी के रूप गुण और सौंधरे से प्रभावित होकर महरानी सुदेशना ने उन्हें अपनी मुख्य दासी के रूप में नियुक्त किया था बारा वर्ष के वनवास के बाद पांडवों ने अग्यातवास में मत्सदेश के राजा विराट के राजे में विसमय व्यतीत किया था पांचों ने अपनी योगिता अनुसार राजा के यहां भिन भिन कारे को समहाला था तो दोस्तों, ये थी जानकारी द्रौपधी के नामों को लेकर अगर आप भी द्रौपधी के किसी नाम के बारे में जानते हैं तो हमारे वीडियो की कमेंट सेक्षन में लिख कर हमें बता सकते हैं लाइक करें, सबस्क्राइब करें और शेयर करें